ये इधर क्या लिख दिया है मैंने, डेली इनकम तीन से पांच हजार रुपए है, और इधर क्या लिखा है, FD पर 9.21% Guaranteed Return. ये दोनों काम एक साथ हो सकता है क्या? करते हैं आज, आज दोनों काम एक साथ करेंगे। पैसे के मामले में देखो दो ही तो कंसर्न होता है आदमी का कि कमाई के मल्टीपल सोर्स होने चाहिए, पार्ट टाइम में भी आना चाहिए भैया, फुल टाइम में आना चाहिए। तो इसके जरिए जब हम बात करेंगे तीन से पांच हजार रोज कैसे कमाया जाए पार्ट टाइम में। दूसरा 9.21% FD का मतलब हम आज तक जानते थे पांच छह परसेंट, सात परसेंट, हम क्या बोल रहे हैं 9.21% FD पर, वो भी Guaranteed Return. समझते आज देखो, आ, पहले कुछ चीजें समझो सर। जब बात पैसे की हो ना, अपना इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो, फाइनेंशियल प्लानिंग ऐसी होनी चाहिए कि कुछ परसेंटेज सिक्योर होना चाहिए, कुछ परसेंटेज रिस्क वाला होना चाहिए। जैसे जनरली आप, आ, कई लोगों को कहते हुए सुनते होगे कि स्टॉक मार्केट में पैसा लगाओ, प्रॉपर्टी में पैसा लगाओ। मैं भी बात करता हूँ स्टॉक मार्केट में प्रॉपर्टी की, लेकिन साथ ही हर फाइनेंशियल प्लानिंग के वीडियो सेशन में हमने बात करी है कि एक अच्छा खासा परसेंटेज सिक्योर इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, और सिक्योर इन्वेस्टमेंट का बेस्ट ऑप्शन मेरे हिसाब से सर FD है। कारण क्या है सिक्योर इन्वेस्टमेंट को ऐड करने का? Sir life is combination of ups and downs. जिंदगी में ऐसा कभी भी नहीं होगा कि हमेशा आप तरक्की करते चले जाओगे, या जिंदगी में ऐसा भी कभी नहीं होगा कि हमेशा आप गिरते चले जाओगे। जिंदगी यूं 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 चलती है, उतार चढ़ाव, चाहे इंसान कोई भी हो सर, हर आदमी की जिंदगी में उतार चढ़ाव आएगा, अच्छा समय और बुरा समय आएगा। मेरे हिसाब से समझदार आदमी वही है जो अच्छे समय के साथ साथ अपने बुरे समय की भी प्लानिंग करे। क्या मैं कह रहा हूं? अच्छा, इसको नेगेटिव थॉट नहीं कहते, इसको वेल प्लानर कहते हैं। मैथमेटिक्स में अगर कभी पढ़ा हो तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन होता है। बिजनेस को स्टार्ट करने से पहले बिजनेस कहां कहां फेल हो सकता है वो भी आइडिया लगाया जा सकता है। ऐसे लाइफ है सर, लाइफ को आप कैसे इतना हल्के में ले सकते हो कि सब कुछ अच्छा ही अच्छा होगा, भैया इतने साल बाद मेरी इतनी इनकम, इतने साल बाद इतनी इनकम, इतने साल बाद, सिर्फ यही करोगे? इतने साल बाद इतनी इनकम आना तो छोड़ो, जो आ रही है आज इनकम कल को वो भी नहीं रही तो क्या प्लान है तुम्हारे पास भैया? क्या प्लान है? नहीं प्लान है तो फिर गर्त में हो फिर। और अब जैसे देखो स्टॉक मार्केट में 2008 में, 2016 में, 2020 में गिरावट आई थी, भयंकर गिरावट आई थी। 2016 वाला कम था, 2020 वाला ज़्यादा था, 2008 वाला ज़्यादा था। अब मान के चलो स्टॉक मार्केट का कितना भी धुरंधर खिलाड़ी हो, तो कितना भी बड़ा जानकार हो, पैसे तो उसके भी डाउन हुए होंगे ना। किसी का 10 लाख का इसमें इन्वेस्टमेंट होगा तो 6 लाख बन गया होगा, 5 लाख बन गया होगा। किसी का 1 करोड़ होगा तो 50 लाख बन गया होगा, 60 लाख बन गया होगा। सर कितनी भी जानकारी रख लो, जब मार्केट गिरता है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। और जितने भी फाइनेंस का मार्केट है ना सर, डायरेक्टली इनडायरेक्टली सब स्टॉक मार्केट से कनेक्टेड है। जब ये स्टॉक मार्केट डाउन होगा ना, प्रॉपर्टी मार्केट भी डाउन होगा। कोई प्रॉपर्टी खरीदने वाला उस वक्त नहीं मिलेगा जब मार्केट खराब चल रहा हो, सब बेचने वाले मिलेंगे। अच्छा, बेचने वाले काफी हैं, खरीदने वाला कोई नहीं, क्योंकि सबको पैसा जमा करना है, उस वक्त जोगना है, क्योंकि इस मार्केट खराब चल रहा है।
खराब मार्केट हो या खराब आदमी की सिचुएशन हो, जरूरत पैसे की पड़ती है, मानते हो ना उस वक्त। और आदमी का जब समय खराब होता है ना सर, तो उसको कोई एक रुपये देता भी नहीं है, ये बात हम जानते हैं। आदमी को लगता है अरे इसको देंगे डूब जाएगा पैसा, वापस कैसे करेगा, इसका समय खराब चल रहा है। तो खराब समय में अगर कुछ काम आता है तो बैंक में रखा हुआ पैसा, दूसरा कुछ नहीं। और जिस आदमी का बैंक खाली हो ना सर, सबसे पहले उसकी बुद्धि भ्रष्ट होती है, दिमाग काम करना बंद कर देता है। बैंक में पैसा नहीं, दिमाग ही नहीं काम करेगा सर, क्या करें कैसे करें। फिर आदमी ऊट पटांग स्टेप लेता है, पता चले सुसाइड करने चला गया, बैंक में पैसा नहीं, बर्बाद हो गया। लेकिन अगर बैंक में पता चले दो तीन साल का खर्चा पड़ा हुआ है, तो फिर आदमी दिमाग चला करके स्टेप लेता है कि इस समय मुझे क्या करना है। अब जैसे मेरे इन्वेस्टमेंट की बात करूं, मेरा एक सिक्योर इन्वेस्टमेंट का अच्छा खासा पोर्टफोलियो है। जैसे मेरे घर की ज़रूरत में दो से तीन लाख के बीच रहती है हर महीने, मैंने हायर साइड पकड़ा तीन लाख रुपए पर मंथ। सर दो साल की FD मैंने करी है, यानी कि बहत्तर लाख रुपए, बहत्तर लाख रुपए की FD है मेरी। अब कोई कह सकता है बहत्तर लाख FD करने की चीज है, बेवकूफ है ये तो आदमी, इसको स्टॉक मार्केट में लगाना चाहिए, प्रॉपर्टी में लगाना चाहिए, इतना बड़ा। अरे भैया ठीक है, वो सब भी कर रखा है, लेकिन ये जो बहत्तर लाख की FD है ना सर, ये इन्वेस्टमेंट नहीं है मेरे लिए, ये मेरे लिए मन का सुकून है, शांति है मेरे लिए, दिल की तसल्ली है मेरे लिए। क्योंकि मैं तो वैसा आदमी हूं भैया, अपने बुरे समय की प्लानिंग करके चलता हूं, अच्छे समय की प्लानिंग भी, लेकिन बुरे समय की प्लानिंग भी। कौन जानता है किसके साथ कब क्या बुरा समय आ जाए। तो मेरे साथ मान लो सोर्स ऑफ इनकम खत्म हो गया, नहीं रहा, कुछ बुरा हो गया, कैसे भी कुछ भी हो सकता है, हमने भविष्य थोड़ी देखा है। तो ये दो साल की इनकम मेरे को दिमाग की शांति देके रखेगी। दो साल मेरे को पता है इधर सेट है ना, बाकी फिर अगली प्लानिंग कर लेंगे। दो साल बहुत है रिकवर करने के लिए। तो इसीलिए सिक्योर इन्वेस्टमेंट होना जरूरी है। और सिक्योर इन्वेस्टमेंट भी वैसा होना चाहिए सर, रात बेरात आप कभी भी विड्रॉ कर सको, कभी भी निकाल सको, जरूरत पता नहीं कब आ जाए। और उसका FD से बढ़िया ऑप्शन कोई नहीं है सर। मुझे आदमी वो लोग बेवकूफ लगते हैं जो कहते हैं FD का है, कोई FD करना ही नहीं है, सिर्फ स्टॉक मार्केट करो, सिर्फ प्रॉपर्टी। अरे बेवकूफ, जब तुम्हारा बुरा समय आएगा ना, तुम्हारे जैसे लोग होते हैं, वो आदमी के पास एक लाख रुपए दे दे भाई, दो लाख कोई नहीं देगा उस वक्त भी, बुरा समय है ना, कौन देगा। इसीलिए पहले से जुगाड़ बना के रखो अपने बुरे समय के लिए। ठीक, मेरी बात इतनी समझ में आ रही है? अब आगे बढ़ते हैं sir. Normally how to choose best FD. अगर हम FD की बात कर रहे हैं तो FD चूज कैसे करें सबसे बढ़िया? दो चीजें हैं सर। सबसे पहले सेफ्टी, दूसरा रिटर्न। सेफ्टी कहने का मतलब मेरा अगर दस रुपए है, दस का पंद्रह होना उतना जरूरी नहीं है, लेकिन दस का नौ भी नहीं होना चाहिए, दस का आठ नहीं होना चाहिए। मैं उस तरह का आदमी हूं और मुझे लगता है आप भी उसी तरह के हो, क्योंकि पैसा बड़ा मेहनत से कमाया जाता है सर, ऐसे ही नहीं बन जाता पैसा। तो पहले पैसे की सेफ्टी चाहिए, दूसरा अब रिटर्न देखना है। अच्छा, इस चक्कर में होता क्या है, जनरली लोग क्या करते हैं, FD तो करते हैं, लेकिन FD किस जगह पर करते हैं? बड़े बड़े बैंक्स, एसबीआई, एचडीएफसी, इन जगहों पर। क्यों? बड़े बैंक्स हैं तो उनको लगता है सेफ है तो हम वहां जाएंगे। लेकिन उस चक्कर में होता क्या है, उनका रिटर्न मारा जाता है। ये भी जानते हैं कि हम भैया बड़े बैंक हैं तो हम रिटर्न उतना काहे देंगे, हम छुटका रिटर्न देंगे, हम छह परसेंट देंगे, पांच परसेंट देंगे, और आदमी खुशी खुशी ले भी लेता है, कर भी लेता है।
मैं आज आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूं, हमारे को सेफ्टी भी टॉप लेवल की चाहिए, रिटर्न भी टॉप लेवल का चाहिए, दोनों हमारे को टॉप लेवल का चाहिए। मतलब हाईएस्ट रिटर्न और हाईएस्ट सेफ्टी हमारे को चाहिए। कैसे मिलेगा जरा वो भी हम समझते हैं। बट उससे बताने से पहले एक चीज मुझे आप बताओ, चलो आगे पूछ लूंगा वो। अच्छा वो बाकी है अभी जो इधर लिखा था, तीन से पांच हजार रुपए रोज का पार्ट टाइम में कैसे आएगा, वो भी आएगा सेक्शन अभी। पहले थोड़ा FD को और समझ लेते हैं। आवा जी है, आगे बढ़ा कि नहीं? हाँ बढ़ गया। नॉर्मली लोग कैसे अपना Best FD को चूज करते हैं? सर FD कराने का तरीका लोगों का क्या होता है, जिस अकाउंट में सेविंग, जिस बैंक में सेविंग अकाउंट होता है उसी में FD करा लेते हैं, जो भी इंटरेस्ट रेट होता है। दूसरा तरीका होता है, कुछ लोग गूगल करते हैं best interest rate on FD है वो फलाना ठिकाना। तो गूगल में क्या होता है भैया, जो बड़े बड़े बैंक्स हैं उनका एसईओ इतना तगड़ा होता है कि वही आएंगे लिस्ट में। बैंक से रिलेटेड आप कुछ भी सर्च करो, शुरुआत के दस बारह लिंक उन्हीं के होंगे। क्या पता कोई छोटा बैंक है जो अच्छा FD रिटर्न दे रहा है, तो वहां तक तो आपको पता ही नहीं चलेगा, है ना। अच्छा छोटा बैंक है तो वहां पर रिस्क भी आपका हो गया है, छोटा बैंक है तो बंद हो गया तो हमारा FD चला जाएगा। आ, चलो आते हैं उस पर भी, उस पर भी आते हैं। सर अपने को सेफ्टी हाईएस्ट चाहिए और रिटर्न भी हाईएस्ट चाहिए, दोनों कंसर्न रखा है, दोनों में हमको चाहिए मतलब। चलो आगे बढ़ते हैं। सर अपने बैंक में हमारे को FD करना जरूरी नहीं है, क्योंकि मेरे को दूसरा हाईएस्ट रिटर्न कैसे पता चलेगा। दूसरा गूगल पर जाऊंगा तो सही इंफॉर्मेशन मेरे को मिले ना मिले। तो एक बेस्ट तरीका मैं आपको बताता हूं। जैसे आप हो सर, कहां गया सर, बेस्ट तरीका यह है, it's you, और यहां पर कई सारे बैंक हैं, B one, B two, B three, B four. आपको चेक करना है कौन सा बैंक हाईएस्ट रिटर्न दे रहा है, मुझे वहां जाना है। अभी तक क्या करते थे हम, गूगल पर जाते थे और गूगल पर यह सब रास्ता हमें बताता था, लेकिन गूगल हमें साथ में कंफ्यूज भी करता था और सही इंफॉर्मेशन भी नहीं देता, है ना। तो हम क्या करेंगे, इस गूगल को मारेंगे गोली। यहां पर हमारे पास एक मीडियम हमारे को ऐसा पता चल गया है, कोई एक एप्लीकेशन हमारे को आज पता चल गया है जो क्या करता है, इन सारे बैंकों का डेटा, हाईएस्ट रिटर्न कौन सा बैंक दे रहा है, इधर एक पेज पर यह बता देता है खट से। हो गया ना सारे प्रॉब्लम की सॉल्यूशन। अच्छा सिर्फ ये इतना ही प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर रहा, FD से रिलेटेड और भी कई सारे प्रॉब्लम हैं जो कि ये सॉल्व करता है। जैसे प्री मैच्योर विड्रॉल पर आपको फाइन देना पड़ता है, वो सब ऐसे कई सारे प्रॉब्लम्स हैं जो कि ये सॉल्व करता है, सबके बारे में समझेंगे। और उधर जो लिखा था शुरुआत में वो भी अभी बाकी है, तीन से चार, तीन से पांच हजार रुपए डेली। ठीक, आओ जी आगे बढ़ जाए, बड़ा बड़ा आगे बढ़ा, अरे फिर आगे बढ़ गया। सॉल्यूशन है सर अपना, सर ये है हीरो stablemoney. Stable money क्या है सर? एक ऐसा एप्लीकेशन है जो 200 से ज्यादा बैंकों का डेटा, इंटरेस्ट रेट, सब कुछ आपके सामने रख देता है। जैसे यहां पर इसने सारा एनालिसिस करके 9.21 हाईएस्ट रिटर्न अभी तक का इसने बताया है। जैसे कुछ बैंक के टॉप्स पर दिखा रहा है, फिन केयर एसएफ बैंक 9.21 दे रहा है, शिवालिक एसएफ बैंक नाइन, 9.15 दे रहा है, उत्कर्ष एसएफ बैंक 9.10 दे रहा है। ये सब कई सारे बैंक आप सब कुछ देख सकते हो। तो इसका और डिटेल समझने के लिए मैं सीधा आ जाता हूं मोबाइल फोन पर अपने।
और एक FD कर ही लेते हैं जरा, क्योंकि इन दिनों मैं जितना इसको ऑब्जर्व कर रहा हूँ ना, तो मेरे को समझ में आ रहा है भैया FD करने के लिए तो बेस्ट चीज़ है ये, क्योंकि मेरे को बेस्ट ऑफ द बेस्ट ऊपर ही दिख रहा है। अच्छा, साथ में ये भी बताऊंगा, आप कह सकते हो अरे ये तो छोटा बैंक है सर, ये छोटा बैंक है, सेफ्टी आऊंगा फिर बोल कहता हूं, अभी थोड़ी देर पहले क्या बोला था, हाईएस्ट सेफ्टी चाहिए अपने को और हाईएस्ट रिटर्न भी चाहिए, दोनों याद है मुझे। आऊंगा, रुको भी थोड़ा, मैं पहले स्क्रीन का, अरे स्क्रीन शेयर कर लेता हूँ, कहाँ गया मेरा, यस ये आ गई मेरी स्क्रीन आपके सामने, और मैं खोल लेता हूँ stablemoney. तो stablemoney जैसे मैंने खोला, ये होम पेज खुल गया भैया, और होम पेज पर देखो कुछ कुछ चीज़ें आपको दिख रही है। माई इन्वेस्टमेंट पाँच हज़ार रुपये, ये भी ट्राई करने के लिए एक दो दिन पहले मैंने किया कि जो चीज़ मुझे आपको बतानी है पहले खुद तो मैं ट्राई करूं। पाँच हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट करके देख चुका हूं मैं, तो आज जरा ठीक ठाक अमाउंट डाल देते हैं, एक दो लाख रुपये डाल करके देख लेते हैं, क्योंकि FD तो करना ही है, तो वो भी हम लाइव करके देखेंगे, एक एक स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, ठीक। और नीचे आ जाओ सर, ये सब बैंक्स जो मैंने इधर इधर दिखाया। साथ ही एक और चीज़ है भैया, पहली FD करोगे तो आपको दो सौ रुपये का अमेजॉन वाउचर भी मिल जाएगा फट से, ठीक। यहाँ आप कंपैरिजन वगैरह कर सकते हो, और क्या क्या चीज़ें हैं जरा नीचे हम ये सब भी देख लेते हैं। आपका पैसा hundred percent safe and secure है, सबसे पहला पॉइंट तो सर इस पे बात करते हैं, कैसे सेफ एंड सिक्योर है। सबसे पहले एक बात बताओ मुझे सर आप, इसके लिए हम आ जाते हैं वापस से अपने नोट एप्लीकेशन पर। समझिएगा जरा ध्यान से सर, क्योंकि ये चीज़ें अगर समझ गए तो कभी कंफ्यूज नहीं होगे आप। और बैंकिंग के बारे में जो इतना कंफ्यूजन होता है लोगों को, आपको कोई कंफ्यूज नहीं कर पाएगा सर। सर मान लो एक बैंक, भारत का सबसे बड़ा बैंक जिसको आप सबसे ज़्यादा सिक्योर कहते हो, एसबीआई, ठीक है। एसबीआई में मान लो आपने एक लाख की FD कर दी, ठीक है। और दूसरा भारत का सबसे छुटकाऊ, सबसे छुटकाऊ, सबसे छुटकाऊ बैंक एक्सवाईजी बैंक नाम लेता हूं, मुझे भी नहीं पता सबसे छोटा बैंक कौन सा है, इसमें भी आपने एक लाख की FD करी, ठीक है सर। इधर रिटर्न मिल रहा है आपको एसबीआई में छह परसेंट मान लो, और ये आपको दे रहा है नौ परसेंट मान लो, ठीक है। मुझे एक बात बताओ, एक लाख की FD है ना, इन दोनों में से आपका पैसा सेफ कहां है ज्यादा? आप ऑफकोर्स की बात कहोगे कि एसबीआई में ज्यादा सेफ है। गलत जवाब, जवाब आपका गलत है, केबीसी नहीं खेल रहे हम सर। जवाब यह है कि दोनों में सेफ्टी बराबर है। आप पूछोगे कैसे, ये छुटकाऊ बैंक है, ये कभी भी भाग जाएगा हमारा पैसा लेके, कोई विजय माल्या टाइप आया तो कांड कुंड करके हमारा पैसा भैया चला जाएगा वो तो। सर बात ऐसे है कि सर पांच लाख रुपए तक किसी भी बैंक में आप रखो, किसी भी बैंक में आप FD करो, किसी भी बैंक में आप सेविंग में रखो, up to five lakh rupees RBI insured करता है आपके पैसे को। आरबीआई कहने का मतलब अगर बैंक में कुछ भी हादसा होता है, किसी तरह की भी गड़बड़ी होती है, बैंक रहे ना रहे, पैसा खत्म हो जाए, कुछ भी हो जाए, सर पांच लाख रुपए तक तो आपको आरबीआई देगी।
समझे? 5 लाख तक आरबीआई दे। हाँ, उसके ऊपर है, आपने कहीं मान लो 10 लाख रुपए रखा है और बैंक भाग गई तो 5 लाख तो फिर भी आपको मिलेगा आरबीआई की तरफ से। हाँ, कई बार समय जरूर लग जाता है आरबीआई की तरफ मिलने से, महीना साल, साल तो नहीं, शायद महीना दो महीना लग जाए, जितना भी लग जाए, लेकिन पैसा मिलेगा आरबीआई की तरफ से इंश्योरेंस है। लेकिन फिलहाल इतना समझ में आया सर, पैसा हमारा कहाँ पर सेफ है? सेफ है पैसा दोनों सेफ है अप टू 5 लाख रुपीस। और मैं मानता हूं कि आपको FD करनी है, अगर 20 लाख की FD करनी है तो मैं कहूंगा 5-5 लाख की 4 FD कर दो stablemoney के जरिए। 5 लाख तो अपना सेफ है ना, चारों बैंक में अपना सेफ है, है? ऐसे ही 5-5 लाख के डिवीजन में कर दो सर, कितना भी छोटा से छोटा बैंक हो अपना पैसा सेफ है अप टू 5 लाख। अब हम वापस आ जाते हैं सर stablemoney पर, इसको छोड़ देते हैं और हम सीधा अब ऐप पे ही काम करते हैं, क्योंकि ऐप में ज़्यादा चीज़ें आपको समझ में आ पाएंगी। ठीक है, तो ये स्क्रीन आपके सामने है। हम एक FD बुक करने जा रहे हैं। सबसे हाईएस्ट मेरे को ऐप में कौन सा दिख रहा है सर? ये वाला दिख रहा है 9.15। अब तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है आरबीआई इंश्योर्ड, आरबीआई इंश्योर्ड। इन दोनों में नहीं लिखा हुआ है क्योंकि ये दोनों एनबीएफसीज हैं। एनबीएफसीज के बारे में, ये बैंक नहीं होते हैं। एनबीएफसीज के बारे में अगर आपको समझना है डिटेल में तो कभी किसी और सेशन में कर देंगे, कमेंट में बताना, बता बना दूंगा पूरा। बैंक्स कोई भी हो अप टू 5 लाख उसमें इंश्योर्ड होता है आरबीआई की तरफ से। ठीक, अब मैं शिवालिक में कर लेता हूं, मान लो लाख रुपए की FD करके देखते हैं। <sighs> कैलकुलेट माई रिटर्न, नीचे देखो कुछ चीज़ें रखा हुआ है। एसेट जो है इनके पास 1800 पर करोड़ का है। स्ट्रॉन्ग लीडरशिप, ठीक है, हमको पता है स्ट्रॉन्ग लीडरशिप। 25 साल से ज़्यादा का बैंकिंग एक्सीलेंस है इनका, ठीक है। 5000 रुपये का मिनिमम डिपॉजिट करना है। FD 5000 से भी होता है? हाँ भैया हो रहा है यहाँ पे। अच्छा, लॉक इन 7 दिन का, लॉक इन से ध्यान आया, एक चीज़ ध्यान से समझिए सर, होता क्या है जब भी आप किसी बैंक में FD करते हो ना, मान लो एक साल के लिए FD करा, तो एक साल के पहले अगर आप पैसा निकालते हो तो उस पर जो इंटरेस्ट बन रहा होगा, प्रिंसिपल अमाउंट पर नहीं, इंटरेस्ट बन रहा होगा। मान लो 1 लाख रुपए आपने डिपॉजिट किया FD में और एक साल बाद वो 1,06,000 बनने वाला है, मान लेते हैं। तो आप अगर एक साल के पहले ही विड्रॉ कर रहे हो, 6 ही महीने में, 8 ही महीने में या 3 ही महीने में, तो वो जो आपका 7,000 6,000 इंटरेस्ट बन रहा था ना, उस 6,000 इंटरेस्ट पर कुछ ना कुछ पेनल्टी लगता है आपको, अगर आपने कहे हुए टाइम ड्यूरेशन से पहले विड्रॉ कर रहे हो तब। stablemoney के जरिए ये फायदा है, प्री मैच्योर FD पर भी कुछ नहीं लगता, कोई पेनल्टी नहीं लगता। हाँ, बस इनका लॉकिंग पीरियड छोटा सा है, उसको आप क्रॉस जरूर कर लेना। जैसे इस बैंक में 7 दिन का लॉकिंग पीरियड है, जिस भी बैंक में 7 दिन, 10 दिन, 15 दिन जैसा भी हो, उससे उतना लॉकिंग पीरियड के बाद आप FD तोड़ो, कुछ नहीं लगने वाला। ठीक, ये बात क्लियर। बैंकों में डायरेक्ट अगर करते हो तो प्री मैच्योर FD पर लगता है पेनल्टी। ये अच्छी बात समझ में आई ना। आओ आगे बढ़ते हैं। Your investment is 100% safe and secure, insured up to 5 lakh rupees RBI के थ्रू, जो अभी हमने बात करी।
Sir easy withdrawal, easy withdrawal क्यों? 24 से 48 घंटे के अंदर पैसा आ जाता है जब भी आप विड्रॉ करना चाहोगे। और अगर आ, अपन वो हो जाता है पूरा, क्या कहते हैं, टाइम ड्यूरेशन, मान लो दो साल की FD करें, दो साल पूरा हो गया तो दो साल बाद अपने आप आपके बैंक में आ जाता है। ठीक, और आगे बढ़ते हैं। Can I withdraw any time, जिसका मैंने जवाब आपको दे दिया। और आगे बढ़ते हैं भैया, अब एक, एक FD कर ही लिया जाए। वैलिडेटिंग, हाँ 8.68% के लिए मेरे को करना है और एक साल आठ महीने के लिए मेरे को करना पड़ेगा। चलो नीचे आते हैं। देखो एक साल पर कम है भैया, एक साल पर कम है, एक साल छः महीने पर कम है, लेकिन एक साल आठ महीने पर ज़्यादा है, तो मैं इसी को क्लिक कर लेता हूँ। दो लाख रुपए, दो लाख रुपए, अच्छा थोड़ी देर पहले मैंने भरा होगा दो लाख रुपए, दो ही लाख कर ले क्या, चलो दो लाख रुपए FD आ गया था अपने आप। मेरे को हालांकि दिखा रहा है यहाँ पे दो लाख तीस हज़ार मेरे को मिलेगा वापस, तीस हज़ार छः सौ का गेन है। ठीक, और एक चीज़ मैं यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ, री इन्वेस्ट, री इन्वेस्ट को मैं कर रहा हूँ रिफंड। री इन्वेस्ट क्या होता है कि मैच्योरिटी पूरा होते ही अपने आप आपके बैंक में आएगा, उसको कहते हैं रिफंड। लेकिन बैंक में आपको नहीं चाहिए, दोबारा इन्वेस्ट कर देना है तो री इन्वेस्ट सेलेक्ट कर लेना आप। ठीक, केवाईसी मैं कर चुका हूं, आपको केवाईसी करने का ऑप्शन पूछेगा। ठीक है, setup withdrawal bank, withdrawal bank में कौन सा दे दूं, ठीक है अपना बैंक हम दे देते हैं। ये वाली स्क्रीन हटा देना भैया। यस, दो लाख की FD हो गई भैया सक्सेसफुल। यहाँ पे देखो लिख के भी आ रहा है। और क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, proceed with video KYC, video KYC हम बाद में कर लेंगे। ठीक है, और क्या क्या भैया, लेस देन दो मिनट के अंदर हमारा ये हो जाएगा मैंडेटरी आर बी आई फलाना ठिकाना। ठीक, तो हमने कर लिया अपना एक दो लाख की FD. प्लस इसमें और क्या क्या चीज़ें समझने लायक है, जरा सा ये भी देख लेते हैं सर। स्क्रीन मेरी आपको दिख ही रही है। ओके, हम्म, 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 हम्म। अब मैं अगर अपने होम पर देखता हूँ तो होम पर एक तो पाँच हज़ार रुपये वाला पहले वाला है, और अभी ये पेंडिंग अपना दिखा रहा है, बुकड पेंडिंग, अच्छा दो लाख रुपए, वीडियो केवाईसी बाकी है, चलो वीडियो केवाईसी हम बाद में कर लेंगे। अब उस मुद्दे पर आते हैं, इधर जो हमने लिखा था शुरुआत में कि तीन से पाँच हज़ार रुपये मही, महीना नहीं रोज का कैसे कमाया जाए। तो उसके लिए आ जाते हैं हम प्रोफाइल सेक्शन पर। प्रोफाइल पर मैंने क्लिक कर दिया, प्रोफाइल पे नीचे आओ सर, आगे भी दिखा देता हूँ आपको। सर इधर देख रहे हो, चार लेयर का रेफरेंस रेफरल इंसेंटिव मिलता है इसमें। रेफर एंड अर्न के प्लान तो आपने बहुत सारे देखे होंगे अलग अलग जगहों पर, लेकिन यहाँ पर चार लेयर तक मिलता है। और मैं किसी रेफर एंड अर्न उस जैसे कोई बात नहीं कर रहा, गेम रेफर करो, ये गेम वो गेम, बर्बाद होने वाले फैंटेसी गेम, वो फालतू काम नहीं करना है सर। ये अच्छी चीज़ है, FD कोई करेगा तो अच्छा इन्वेस्टमेंट कर रहा है ना, अच्छी चीज़ रेफर करो, और वो भी चार लेयर तक मिलेगा। चार लेयर कहने का मतलब, मान लो राम है भैया, राम ने श्याम को कराया, श्याम ने ए को कराया, नाम ही याद नहीं आ रहा, अमित लिख देते हैं, अमित को कराया, अमित ने राज को कराया, ठीक। तो जैसे ही ना राम ने खुद ने करा तो राम को खुद से खुद से करते ही उस टाइम पे क्या आएगा, दो सौ रुपये का अमेजॉन वाउचर तो आएगा ही, साथ में श्याम की वजह से तीन सौ रुपये का कैशबैक पहुंचा इसके पास, इसकी वजह से दो सौ रुपये का कैशबैक पहुंचा, इसकी वजह से सौ रुपये का, अच्छा एक और होगा उसके लेवल, उसकी वजह से पचास रुपये का पहुंचेगा। चार लेवल का इसमें रेफरल इनकम है, है ना मजेदार। अच्छा क्या तीन से पांच हजार हो सकता है क्या? क्यों नहीं हो सकता सर? मान लो अगर सिर्फ मैं पहले वाले की ही बात कर लूं सर, दस लोगों का FD कराना कौन सा मुश्किल है? FD हर आदमी करना ही चाह रहा है ना आज के टाइम में। सर अगर आप कितने सारे Facebook ग्रुप से जुड़े होगे, Telegram ग्रुप से जुड़े होगे और नहीं भी जुड़े हो सर, Instagram पर दस हज़ार पंद्रह हज़ार फॉलोअर वाले कई सारे इन्फ्लुएंसर हैं ना, उनसे बात करो, उनको डीएम करो, उनसे कमीशन शेयरिंग पर करो, पटाख से करा देंगे भैया वो। तो मैं अगर मान लूँ गिरे पड़े हालत में भैया दस लोग भी अगर FD कर दें तो आपका सिर्फ ये वाला इनकम भैया तीन हज़ार रुपये बन जाता है। और मैं इसकी इसकी तो बात ही नहीं कर रहा, ये तो बड़ा मोटा मोटा इनकम है सर। लेकिन हाँ ये ध्यान रहे कि इसकी एक लिमिट है, कितना, एक लाख पचास हज़ार रुपये है। अभी आएगा लिखा हुआ, मैं आपको दिखाता हूँ। रेफर एंड अर्न वाले सेक्शन में हम आते हैं। रेफर एंड अर्न वाले में नेटवर्क एंड बियॉन्ड, हाँ एक लाख पचास हज़ार तक आप इनकम इसमें कमा सकते हो, ये ध्यान रखिएगा। यहाँ देखो डिटेल क्या है, शेयर your referral invite और तीन सौ रुपये कैशबैक आपको मिलेगा, ठीक है। और बियॉन्ड नेटवर्क, आपके नेटवर्क के बियॉन्ड, जैसा मैंने बोला कि राम ने श्याम को कराया तो श्याम तो श्याम अमित को जानता था, राम नहीं जानता था अमित को, लेकिन अमित की वजह से भी इसको पैसे मिले हैं, ठीक। और आगे बढ़ते हैं। Keep your chain on going, every subsequent invite from सौ रुपये मिलेगा और उसके आगे से पचास रुपये मिलेगा, मतलब तीन सौ, दो सौ, सौ और पचास। अच्छा फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन आप देख लेना, कुछ अगर सवाल आपके मन में निकल रहे हो तो कॉमन से कोई सवाल होता है तो इसके आंसर आपको इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो इतनी बात मेरी समझ में आ रही है। अब एक बार हम आगे जरा कंक्लूजन की तरफ पहुंचते हैं। कुछ चीज़ें मैंने लिख रखी है, कहीं मैं भूल ना जाऊं। सर सबसे पहले, हाँ एक अच्छी बात तो मैंने आपको बताई नहीं सर, वोमेन्स के लिए एक्स्ट्रा है, 0.1% इंटरेस्ट एक्स्ट्रा मिलेगा वोमेन को श्रीराम फाइनेंस की तरफ से अगर आप उनके साथ FD कर रहे हैं तो, ठीक है। प्री मैच्योर FD का केस मैंने आपको बता दिया। प्री मैच्योर FD के केस में बैंक आपसे पेनल्टी लेती है, लेकिन अगर stablemoney के जरिए कर रहे हो तो आप इससे बच जाते हो। पावर ऑफ वन परसेंट, अच्छा एक चीज़ तो मैं मिस ही कर गया। कई बार हमें लगता है सर कि मेरा FD सात परसेंट पे चल रहा है, कोई और आठ परसेंट पे दे रहा है, क्या फर्क पड़ता है, एक ही परसेंट का तो फर्क है। लेकिन ये कितना बड़ा डिफरेंस है अभी जरा दिखाता हूं आपको। कैलकुलेटर पे आ जाते हैं हम। सर कैलकुलेटर में फिक्स्ड डिपॉजिट रिटर्न आप कैलकुलेट कर सकते हो यहाँ पर। मैं कैलकुलेटर में आया, मैंने मान लो आप किया, कहाँ गया, इसमें मान लो मैं भर लेता हूँ सर पाँच लाख रुपए, पाँच हज़ार, पचास हज़ार और ये पाँच लाख, ठीक है सर। मैं मान लेता हूँ किसी को सात परसेंट का रिटर्न मिल रहा है, सॉरी कितना हो गया, सेवन थ्री हो गया क्या, सात परसेंट का रिटर्न मिल रहा है और मैं पाँच साल की बात करता हूँ सर। पाँच साल में देखो रिटर्न कितना मिल रहा है, सात लाख एक हजार दो सौ छिहत्तर। ये याद रखना बस, सात लाख एक लाख दो, सात लाख एक हजार दो सौ छिहत्तर मिल रहा है सात परसेंट पर। सर इसी को मैं सिर्फ दो परसेंट आगे बढ़ाता हूँ, एक परसेंट भी बढ़ा लेंगे अभी, जरा दो परसेंट आगे बढ़ा के देखते हैं, हम नौ कर लेते हैं। सर अमाउंट सेम है, सिर्फ दो परसेंट मैंने बढ़ाया, सात लाख उनहत्तर हजार रुपये बढ़ गया सर, लगभग अड़सठ हजार रुपये ऊपर चला गया रिटर्न, यानी कि आपका रिटर्न तकरीबन दस परसेंट से ऊपर बढ़ गया, दस परसेंट से ऊपर का रिटर्न बढ़ गया, ये सिर्फ दो परसेंट की वजह से। अब अगर मैं आपको सिर्फ यहां पर एट परसेंट करूं, आठ परसेंट पे अगर मैं देखूं सर, आठ परसेंट भी सात लाख चौंतीस हजार आ रहा है, सात परसेंट पे सात लाख एक हजार आ रहा था, आठ परसेंट सिर्फ एक परसेंट बढ़ाने की वजह से चौंतीस तैंतीस हजार रुपये एक्स्ट्रा बढ़ गया। तो आप अगर इस, कई बार आपको अगर ये लगता होगा कि एक ही परसेंट का फर्क है, आधा ही परसेंट का फर्क है, सर लॉन्ग ड्यूरेशन में ना बड़ा लंबा फर्क पड़ जाता है। इतनी बात समझ में आ गई आपको? अब जरा हम आगे थोड़ा और बढ़ते हैं। एक सवाल और रह गया था, राइट टाइम ऑफ FD. अब ध्यान से समझिएगा मेरी बात। सर 2022 में जो FD का इंटरेस्ट रेट चल रहा था ना, अराउंड छह परसेंट, साढ़े पाँच परसेंट के आसपास चल रहा था। अभी जो नॉर्मल अच्छे अच्छे बैंक्स में भी चल रहा है ना FD का इंटरेस्ट रेट सात परसेंट, साढ़े सात परसेंट अच्छे अच्छे बैंक्सों में भी चल रहा है। और आप अगर थोड़े और कम बजट वाले छोटे बैंकों में जाओगे तो 9.2%, 5% वो सब भी हमने देखा। सर ये जो टाइम है ना FD का, ये पीक पर है। FD अपने पिछले चार पांच साल के कंपैरिजन में अगर आप देखोगे, it is highest on peak, सबसे ज्यादा रिटर्न FD इस वक्त दे रहा है। लेकिन अभी हमारे ब्रांच मैनेजर से भी बात हो रही थी, मेरा जिस बैंक में अकाउंट है, तो वो वही कह रहे थे कि अगले महीने से FD का रेट्स घटेगा। तो मुझे नहीं पता कितना सच है नहीं सच है, लेकिन मैंने गूगल पे भी पढ़ा, बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी पढ़े, तो अगले महीने से सच में वो लोग का भी कहना है कि FD के रेट्स गिरेंगे और अगले तीन चार महीनों में और घटेगा FD का रेट, यानी कि अभी जो इंटरेस्ट मिल रहा है आपको FD पर वो नहीं मिलने वाला, शायद हो सकता है अगले महीने से। तो आप बताओ मुझे राइट टाइम FD बुक करने का क्या है? मेरे हिसाब से राइट now, राइट now, तुरंत। ओके, तो मज़ेदार इन्फॉर्मेशन दी क्या आज, तीन से पाँच हज़ार वाली बात है, FD 9.21%, मज़ा नहीं आ गया? और सच में आया तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। और हाँ, stablemoney पे आपको भी FD बुक करना है तो डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में हमने लिंक दे रखा है, उस लिंक के ज़रिए कीजिए और कमाइए भी और दूसरों को भी कमाने का मौका दीजिए।